जूला चाप डॉक्टर विना रजिशिशन कार चला रहाता नर्सिंग हो प्रजब के दौरान महीला की हुई मौत 24 घंटे बीच जाने के बाद भी नहीं हुई हुई हॉस्पीटल पर कोई भी प्रभावी कारवाही अब बताते चलें उत्रप्रदेश के चंदपद अमेठीक की स्वास्त विवा की मनमानी के चलते तहसील तिरोई छेतर में गली गली में जूला चाप डॉक्टर हॉस्पीटल बनाकर मरीजों को लूट रहे हैं आपको बता दें तो कि थाना मोहनगंच सहापूर इस्थ लक्षय हॉस्पीटल में डॉक्टर की इला परवाई से हुई प्रिशप के बाद महिला की मौत हॉस्पीटल पर ही परिवार के लोगों ने जम कर काटा हंगामा घटना की सूचना पर थाना वहनगंच पुलिस मौके पर पहुँचकर जाँच परताल में जुट गई है जगदीश नगर कलोनी अगोना नेवासी हसीप की पतनी साजिया लगबग उम्र 28 वर्ष प्रिशप के दोरान कल रात्री में भर्ती कराए गये थी जिसका रात्री में ऑप्रेशन डॉक्टर आरके शर्मा के द्वारा किया गया शाम पांच बजे महिला के हालात खराब होने की लगी और आदे घंटे बाद उसकी मृत्यों हो गई मृत्यों की सूचना पाकर परेशन क्लेनिक पर पहुंच गए बरती भीड देखकर डॉक्टर वास्टाफ क्लेनिक छोड़ कर मौके से फरार हो गए लेकिन परेशन लास को लेकर गंभीद नजा का देखते हुए डॉक्टर अभी तक अस्पताल से फरार बताय जा रहे है शूत्रों की मताबिक इससे पहले भी एक लेने का कई बार सुर्ख्यों में कई हास से होते रहे हैं तो वहीं बाल बच्चे मरीज कोई सुविधा डॉ लानोसो महीला की मौत हुई है पाल अभी एक लानोस वीधा रहे हैं भी एक लेने लानोस होते हैं तक लॉप्ला रहे हैं